सबर में सबस्क्राइब व्लाइट किका यंग् sacrifice के अकल्ति समय लिखते हैं भगत सिंग को एक अंग्रेज ने पूछा भगत और भगत सिंग का जब नाम आता है तो हमारे जितने नोजाण होते हैं जो हिस्ट्री को जानते जो हिस्ट्री को पड़ते हैं भगजच सिंह एक ऐसी शक्सियत है क्रानती कारियों में जो हरे एक के दिल के बहुत करीब है हमारे चेहरे खिल जाते हैं मुस्कुराहट आजाती है कि भगजच का नाम आए tel भगत सिंग ये एक ऐसी शक्सियत है उनसे एक अंग्रेज ने उन पर मुकदमा चल रहा था तो भरे कोर्ट में भगत से कहते हैं इन्होंने तुम पर आठ सो साल हुकुमत की तुमने कभी बं नहीं फेका हमें आये देड़ सो साल हुआ है और सेंट्रल लेजिसलेटिव असिमली में भगत सिंग तुमने बं फेक दिया भगत सिंग मुस्कुरा के कहते हैं सर बं में न चर्रा था न चैमिकल थे हम आपको मारना नहीं चाहते थे जजने कहा तो फिर बं क्यों फेका कहा बहरों को सुनाने के लिए धमाके की जरूरत होती है भगत सिंग से कहा कि आच सो साल इन्होंने तुम पे राज किया कभी बं नहीं फेका कहा सर कैसा राज किया ऐसा राज किया कि हमारे देश का नाम सोने की चिडिया पड़ गया ये सोने की चिडिया की चहक है जो आपको साथ समुंदर दूर से खीच कर लाई और देड़ सो साल आपने कैसा राज किया एक लाइन में बताना चाहूं और भगत गजब के विद्वान थे द्वारकादास लाइबरेडी है कहाँ पर लाहौर में कभी कोई पाकिस्तान जाए तो इस लाइबरेडी से होकर जरूर आए वहाँ पर तीन हजार किताबे ऐसी हैं जिसके हर पन्ने पर भगत का एक नोटी खा हुआ है भगत सिंग इतना पढ़ते थे मैं अपने नौजवानों से कहना चाहूँगा बच्चो पढ़ो एजुकेशन इस एवरीधी भगत कहते हैं देड़ सो साल आपने कैसे राज किया अगर एक लाइन में कहना चाहूँ तो आपने एक स्पंज की तरह राज किया ये स्पंज गंगा के किनारे से हीरे मोती चूस कर ले जाता और जब इसे थेम्स लंडन में नदी है थेम्स के किनारे निचोडा जाता तो दौलत बरसने लगती ये जो दौलत आप यहां से भिगा भिगा कर ले गए हैं सारे कल कारखाने और अद्योगिक क्रांती उसी से आई और इन्होंने कैसा राज किया इन पठानों और मुगलों ने इसे अपना घर बना लिया इसी की धूल में अपने आपको मिला दिया और जो पैसा यहां से लिया यहीं खर्च कर दिया पेज नंबर है 169 बुक का नाम है ग्रोवर और आप भगत सिंग के इस बयान को वहां पढ़ सकते हैं